हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो दोस्तों, आप लोगों की स्पेशल रिक्वेस्ट पे मैं एक ये सीरीज़ लेके आया हूँ जिसमें मैं आपको सैक्सोफोन के बारे में ए टू जेड हर चीज़ बताने वाला हूँ। पहला वीडियो डेडिकेटेड है टू नो अबाउट सैक्सोफोन, कितने तरह के होते हैं, क्या टाइप्स हैं, उनके डिफरेंसेस क्या हैं, उनकी प्राइसेस क्या है, इंडिया में उनकी अवेलेबिलिटी क्या है, यूएस में उनका क्या है, यूके में उनका स्टेटस क्या है। तो ये सारी जानकारी आपको इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि सैक्सोफोन की सबसे बड़ी ट्रबल है कि वो इंडिया में इतनी आसानी से नहीं मिलता। हर शहर के अंदर उसकी दुकानें नहीं होती है। आपको मेजरली मेट्रोस के अंदर कुछ शॉप्स जो रेप्यूटेड हैं और बड़ी दुकानें हैं वो रखती हैं सैक्सोफोन, या आप ऑनलाइन अमेज़ॉन डॉट कॉम और दूसरी बजाओ डॉट कॉम इन साइट्स के ऊपर जाके आप सैक्सोफोन परचेज़ कर सकते हैं। दूसरी बात, सैक्सोफोन के बारे में प्राइस रेंज बहुत वेरी करती है, पच्चीस हज़ार से स्टार्ट होकर आठ लाख रुपए तक का प्राइस रेंज है। तो लोगों की बहुत सारी क्वेरीज हैं, तो मेरे पहले वीडियो के अंदर मैंने कोशिश की है कि आपको मैं सैक्सोफोन के बारे में एक जेनरिक इंट्रोडक्शन दूं कि इसके टाइप्स क्या हैं, अवेलेबिलिटी क्या है, इसमें ऐसे कौन-कौन से पार्ट्स हैं जो आपको ज़रूरत पड़ेगी इसको बजाने के लिए, like reeds, ligature, mouthpiece and stand और स्ट्रैप और बहुत सारी चीज़ें। सैक्सोफोन को मेंटेन करने की टिप्स, सैक्सोफोन की एसेसरीज लाइक रीड को मेंटेन करने के लिए आपको क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आम पब्लिक को पता नहीं होती। उन्हें सिर्फ इंस्ट्रूमेंट दिखता है, बजाने वाला दिखता है, उनको लगता है कि अरे वाह, एक इंस्ट्रूमेंट से हम भी इतना अच्छा गाना बजा सकते हैं या we can enjoy our hobby. ये वीडियो पर्टिकुलर डेडिकेटेड है उन बिगिनर्स के लिए जो सैक्सोफोन को स्टार्ट करने का प्लान कर रहे हैं। उन्होंने ख़रीदा नहीं है लेकिन प्लान कर रहे हैं कि मुझे सैक्सोफोन ख़रीदना है। तो स्पेशली उन व्यूवर्स के लिए ये वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट है, ज़रूरी है और मेरी विनती है कि आप इस वीडियो को एंड तक देखिए सो that आपको ये डिसीजन लेने में आसानी हो कि सैक्सोफोन आपके लिए है या नहीं, क्या आप इस पर्टिकुलर म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट्स के सीखने के प्रोसेस में आगे बढ़ना चाहते हैं या नहीं। तो इस वीडियो को देखने के बाद मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये डिसीजन लेने में बहुत आसानी होगी। तो इसी के साथ हम स्टार्ट करते हैं अपना पहला वीडियो, सैक्सोफोन के बारे में इंट्रोडक्शन। Let's start.
दोस्तों, यूँ तो saxophone 10 डिफरेंट तरीके के आते हैं, बट यहाँ पर हम सिर्फ उन चार की बात करेंगे जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर और प्रचलन में है। सो इन चारों में सबसे छोटा जो saxophone है वो है सोप्रानो। सोप्रानो स्ट्रेट या कर्व्ड हो सकता है, लेकिन सबसे ज़्यादा पॉपुलर स्ट्रेट होता है और ये सबसे पतली साउंड करता है। इसकी की जो स्टार्ट होती है वो है बी फ्लैट, लेकिन बजाने की कॉम्प्लेक्सिटी के हिसाब से ये saxophone इंटरमीडिएट लेवल के ऊपर कंसिडर किया जाता है। ये बिगिनर्स के लिए नहीं है। इसके बाद अगला नंबर आता है अल्टो saxophone का, जो इस फैमिली का सबसे पॉपुलर saxophone है और 90% लोग अल्टो saxophone ही बजाते हैं। बजाने में सबसे इजी है और सबसे मेलोडियस साउंड करता है। इसकी जो नेक है यूजुअली वो एल शेप की होती है और माउथ पीस कंपैरेटिवली सोप्रानो से बड़ा लेकिन टेनर से छोटा होता है। इसकी जो साउंड है वो की स्टार्ट होती है ई फ्लैट से। इसके बाद नंबर आता है टेनर का। टेनर जो है काफ़ी बड़ा saxophone है एज कंपेयर टू अल्टो। इसकी नेक का शेप बतख की नेक की तरह होता है, लंबा सा, और इसका काफ़ी बड़ा माउथ पीस होता है एज कंपेयर टू अल्टो। इसका प्रचलन most of the time jazz और रॉक म्यूजिक के अंदर किया जाता है। टेनर की जो साउंड है उसकी की स्टार्ट होती है बी फ्लैट से। इसके बाद नंबर आता है इस फैमिली के सबसे बड़े सदस्य का, जिसका नाम है बैरिटोन। बैरिटोन की जो साउंड है वो की स्टार्ट होती है E flat, lower E flat, जो कि काफ़ी डीप एंड भारी आवाज़ होती है। सो, सीखने के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं रिकमेंड करूंगा कि आप अल्टो से स्टार्ट करिए, then go to soprano and then tenor, और अगर आपको पसंद आता है तो बैरिटोन। तो saxophone को हम यूजुअली दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, one is body and second is neck. दोस्तों यूजुअली नेक एंड बॉडी एक दूसरे की कंपेटेबल होती है, यानी कि सोप्रानो की नेक सोप्रानो की बॉडी में ही आएगी, अल्टो की नेक अल्टो के ही बॉडी में जाएगी और टेनर की नेक टेनर की ही बॉडी में जाएगी। आप इसको चेंज ओवर नहीं कर सकते क्योंकि इनकी शेप एंड साइज अलग-अलग होते हैं। साउंड निकालने के लिए आपको अलग एसेसरीज की ज़रूरत पड़ती है, like mouth piece, ligature and reed. चलिए इनके बारे में जानते हैं। दोस्तों माउथ पीस saxophone का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, जो कि बना होता है प्लास्टिक या हार्ड रबर या मेटल का। ये रिस्पॉन्सिबल होता है saxophone की साउंड एंड टोन के लिए। ये different different shapes and size के अंदर आता है। यूजुअली इसकी जो साइज़ है हम उसको one two three four five six seven eight numbers के अंदर देखते हैं, लेकिन इसकी जो फेसिंग साइज़ है uh, उसको हम मेजर करते हैं अल्फ़ाबेट्स में, यानी कि A B C D. Beginners के लिए मैं सजेस्ट करूंगा कि आप लोग यामाहा फोर सी या सेल्मर एस एटी इन माउथ पीस को यूज़ करें, जो कि बजाने में काफ़ी इजी होते हैं। दोस्तों माउथ पीस एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है जिसको हम यहाँ कवर नहीं कर सकते, इसके लिए मैं आपके लिए एक सेपरेट वीडियो लेके आऊँगा। ओके, Let's start with reed. दोस्तों, रीड सैक्सोफोन का वो अभिन्न अंग है जिसके बिना साउंड नहीं निकल सकती। रीड कैनवुड से बनी हुई एक लकड़ी की चिप होती है जिसको माउथ पीस की टेबल के ऊपर रखा जाता है और फिर उसको लिगेचर से कसा जाता है और इन दोनों के बीच में एयर को ब्लो करने से साउंड प्रोड्यूस होती है। और इसके डिफरेंट डिफरेंट नंबर्स आते हैं जो कि स्टार्ट होते हैं 1.5, 2, 2.5, 3, 3.5 एंड बेसिकली ये नंबर्स हैं वो इस रीड की हार्डनेस को रिप्रेजेंट करते हैं। जितना नंबर कम होता है वो रीड उतनी ही फ्लेक्सिबल होती है, बजाने में उतनी आसान होती है। जैसे जैसे नंबर बढ़ते जाते हैं इनके हार्डनेस बढ़ती चली जाती है और वो ब्लो करने के अंदर भी डिफिकल्ट होते चले जाते हैं। बिगिनर्स के लिए मैं रिकमेंड करूँगा कि वो शुरुआत करें 1.5 या 2 से, और जब वो ट्रेंड हो जाएं इन नंबर्स को बजाने में तब वो स्लोली स्लोली हायर नंबर की तरफ प्रोग्रेस करें, यानी कि 2 से 2.5 एंड 2.5 से 3 से 3.5। सो ये पूरी जर्नी में आपको कम से कम 2 से 3 साल लग जाएंगे। ओके, जैसा कि मैंने बताया रीड कैनवुड की बनी होती है, तो ये एटमॉस्फेयर के टेम्परेचर और उसकी ह्यूमिडिटी से बहुत ज़्यादा प्रभावित होती है। थोड़ा सा ही टेम्परेचर के अंदर चेंज होने से इनकी क्वालिटी, इनकी कंसिस्टेंसी के अंदर बहुत बड़ा चेंज आ जाता है। तो गर्मी होगी तो ये डिफरेंट साउंड करेंगी, बारिश में डिफरेंट करेंगी, सर्दी में डिफरेंट करेंगी, सेम रीड। तो इसको बचाने के लिए मार्केट के अंदर रीड स्टोरेज केस आते हैं जो कि एयर टाइट कंटेनर की तरह होते हैं और इसके अंदर मॉइस्चर मेंटेन करने के लिए वाइटलाइजर पाउच होते हैं। यूजुअली रीड को मेंटेन करने के लिए 72% मॉइस्चर की ज़रूरत पड़ती है और ये पाउच डिफरेंट डिफरेंट नंबर्स के आते हैं, लेकिन रीड के लिए मैं रिकमेंड करूंगा 72%। तो आप 72 नंबर का पाउच रखें। ये बहुत कॉस्टली होते हैं, तो अल्टरनेट ऑप्शंस के लिए आप कोई भी एयर टाइट कंटेनर घर के अंदर यूज़ कर सकते हैं और सिगार के अंदर जो मॉइस्चर मेंटेन करने के लिए पाउच होते हैं आप उसके साथ इसको यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, जैसे कि मैंने बताया, रीड को माउथ पीस के ऊपर कसने के लिए लिगेचर होता है। लिगेचर डिफरेंट डिफरेंट शेप्स के अंदर आते हैं और डिफरेंट सैक्सोफोन्स के लिए डिफरेंट साइज के लिगेचर आते हैं। लिगेचर डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल के बने होते हैं like leather, fabric and metal. और लिगेचर के ऊपर जो स्क्रू होता है उसको हम रीड को कसने या लूज करने के लिए यूज करते हैं। कसने और लूज करने से रीड की साउंड की क्वालिटी को चेंज किया जा सकता है। चलिए अब बात करते हैं क्रुक या नेक की। दोस्तों, क्रुक या नेक को स्पेशली डिज़ाइन किया जाता है उसी की फैमिली की सैक्सोफोन की बॉडी के लिए, just like lock and key. तो सोप्रानो की नेक को आप अल्टो की बॉडी के साथ फिट नहीं कर सकते, या इसी तरह अल्टो की नेक को आप टेनर के साथ फिट नहीं कर सकते।
और या टेनर की नेक को आप सोप्रानो की बॉडी के साथ फिट नहीं कर सकते। यूजुअली सोप्रानो के साथ में दो नेक आती है, एक हल्की सी कर्वी होती है और एक स्ट्रेट होती है। और because of this two different neck आपको सैक्सोफोन का बॉडी के साथ आप डिफरेंट एंगल बना सकते हैं। अल्टो की जो नेक होती है वो एल शेप होती है, जो टेनर की जो नेक है वो बतख की गर्दन की तरह कर्वी होती है। इसी एंगल की वजह से एयर का फ्लो बॉडी के अंदर डिफरेंट होता है और जिसकी वजह से इन सैक्सोफोन्स की एक अपनी यूनिक साउंड होती है। यूजुअली इन नेक का निचला चौड़ा हिस्सा जो है वो बॉडी के अंदर फिट होता है और ऊपर वाला जो पतला हिस्सा है जिसके ऊपर कॉर्क लगा रहता है उसके ऊपर माउथ पीस फिट होता है। बॉडी सैक्सोफोन का मेन पार्ट है जिसके ऊपर यूजुअली 21 से 22 कीज होती हैं, जिन्हें या तो उंगली से या फिर पाम हथेली से दबा के बजाया जाता है। इसके साथ ही इसके अंदर दो थंब रेस्ट भी होते हैं जिसके ऊपर अंगूठा रखा जाता है और जो हेल्प करता है सैक्सोफोन को पकड़ने के अंदर। और एक छोटी सी रिंग होती है पीछे की तरफ जिसमें नेक स्ट्रैप का हुक डाल के सैक्सोफोन को गले में टांगा जाता है। बॉडी का जो सकरा हिस्सा है उसके ऊपर नेक फिट होती है और नीचे का जो बेल शेप चौड़ा हिस्सा है 70% ऑफ साउंड उसमें से निकलती है और बची हुई 30% बॉडी के ऊपर जो फ्लैप्स हैं उसमें से आती है। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हो सैक्सोफोन मेटल का बना होता है, ब्रास, ब्रॉन्ज, स्टील, सिल्वर, जो कि काफ़ी हैवी होता है। लगभग इसका वज़न ढाई किलो से तीन किलो तक जाता है। तो इसको आप हाथ में पकड़कर हवा में और ज़्यादा देर तक आप बजा नहीं सकते, क्योंकि आपको अपनी फिंगर्स का भी मूवमेंट करना होता है कीज़ के ऊपर, और कई फिंगर्स का मूवमेंट ऐसे होते हैं जिसमें आपको सैक्सोफोन को बिल्कुल फ्री छोड़ना पड़ता है, तब जाके आपको की बन बजा सकते हैं। तो बजाने की हेल्प करने के लिए आप यूजुअली एक नेक स्ट्रैप का यूज़ करते हैं। उस नेक स्ट्रैप के अंदर आप सैक्सोफोन को टांग के रखते हैं ताकि सैक्सोफोन आपकी गर्दन के ऊपर टिका रहे और आपकी हाथ जो हैं, आपके फिंगर्स हैं, वो फ्री रहें कीज प्ले करने के लिए। दोस्तों, मेजॉरिटी ऑफ सैक्सोफोन प्लेयर जो नेक स्ट्रैप यूज़ करते हैं वो बनी होती है आइदर लेदर की या नायलॉन की या नियोप्रीन की, जिनको बनाने में एक बहुत ख़ास बात का ध्यान रखा जाता है कि ये गर्दन के ऊपर कम से कम प्रेशर डालें, ज़्यादा से ज़्यादा इलास्टिसिटी प्रोवाइड करें, कुशनिंग प्रॉपर दें ताकि गर्दन पे कम से कम प्रेशर आए और जिसकी वजह से दर्द कम से कम हो। यूजुअली 20 से 30 मिनट बजाने के बाद लोग कंप्लेन करते हैं कि उनकी गर्दन के अंदर पेन होना स्टार्ट हो गया है। और दूसरी बात, वो लोग जिनको ऑलरेडी स्पॉन्डिलाइटिस की शिकायत है या जिनकी गर्दन में कोई और इश्यूज हैं, उनको मैं सलाह देता हूं कि वो शोल्डर स्ट्रैप यूज़ करें। शोल्डर स्ट्रैप्स सारा सैक्सोफोन का वजन जो है वो शोल्डर्स के ऊपर डालता है रादर देन नेक। तो उसकी वजह से आप काफ़ी लंबे समय तक सैक्सोफोन की प्रैक्टिस कर सकते हैं, करीब दो से तीन घंटे तक। दोस्तों, आपको एक और चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, वो है saxophone stand. During practice session जब आपको रेस्ट लेना हो या गर्दन को थोड़ा आराम देना हो तो आप सैक्सोफोन को नेक स्ट्रैप से निकाल कर इस स्टैंड के ऊपर रख सकते हैं। यूजुअली ये stand different size, shapes and quality के आते हैं। आप अपने बजट के हिसाब से इनको परचेज कर सकते हैं। जैसे कि मैंने बताया था, नेक के सकरे एंड पर कॉर्क की एक शीट लिपटी रहती है। ये कॉर्क बहुत ड्राई होता है, इसके ऊपर माउथ पीस सीधे नहीं चढ़ा सकते। तो इस कॉर्क को चिकना करने के लिए, लुब्रिकेट करने के लिए हमें कॉर्क ग्रीस यूज़ करना पड़ता है। कॉर्क ग्रीस टेस्टलेस, ऑर्डरलेस और नॉन टॉक्सिक ग्रीस होता है, जिसे हम इजीली अप्लाई कर देते हैं कॉर्क के ऊपर, शीट के ऊपर, उंगली से इसको फैला देते हैं और इसके ऊपर माउथ पीस इजीली चढ़ जाता है बिना किसी ट्रबल के। थोड़े दिनों में ये अपने आप इवोपरेट भी हो जाता है, इसलिए जितनी बार भी आप सैक्सोफोन यूज़ करने के लिए निकालें, मेरी एडवाइस है कि आप पहले कॉर्क ग्रीस लगाएं, उसके बाद ही माउथ पीस इसके ऊपर चढ़ाएं। तो इससे आपकी कॉर्क की लाइफ बढ़ेगी और आपकी नेक की लाइफ भी बढ़ेगी। बहुत सारे सैक्सोफोनिस्ट कॉर्क ग्रीस का यूज़ नेक के दूसरे एंड, जो कि चौड़ा हिस्सा है जो बॉडी में जाता है, उसके ऊपर भी लगाते हैं, सो दैट वो बॉडी के अंदर बहुत आसानी से चले जाए और ज़्यादा ट्रबल नहीं हो। अब हम बात करेंगे एब्जॉर्बेंट पैड की। यूजुअली तीन तरह के एब्जॉर्बेंट पैड आते हैं। First is body absorbent pad. इसका मेन यूज़ होता है बॉडी के अंदर रखने का, जब आप सैक्सोफोन यूज़ नहीं कर रहे हो, सो दैट ये उस सैक्सोफोन के अंदर जितनी भी मॉइस्चर है, जितनी भी डस्ट है, ये उसको एब्जॉर्ब कर ले और अंदर फ्लैप के अंदर के जो लेदर पैड्स हैं वो हमेशा क्लीन एंड ड्राई रहें, सो दैट उसके ऊपर किसी भी तरह की कोई बैक्टीरियल या फंगल ग्रोथ ना आए और उनकी लाइफ बढ़ी रहे। दूसरा पैड होता है नेक पैड। सैक्सोफोन बजाने के बाद जब आप नेक अलग करते हैं तो उसमें पानी की बहुत सारी बूंदें अंदर रहती है उसकी वॉल पे, तो उसको क्लीन करने के लिए नेक पैड को एक हिस्से की तरफ से डाल के दूसरी तरफ से खींच के बाहर कर लिया जाता है, तो सारी पानी की बूंदें बाहर आ जाती है और नेक अंदर से बिल्कुल क्लीन एंड ड्राई हो जाती है। तीसरा पैड जो है वो माउथ पीस का पैड होता है। ये रखने से हमेशा माउथ पीस अंदर से क्लीन एंड ड्राई रहता है और जिसकी वजह से किसी भी तरह की कोई बैक्टीरियल या फंगल ग्रोथ होने से बची रहती है। दोस्तों, जब हम सैक्सोफोन बजाते हैं तो हम अपने मुंह से जो हवा माउथ पीस के अंदर फूंकते हैं वो काफ़ी गर्म होती है और जब वो बाहर आती है, वो नेक से और बॉडी के अंदर जैसे ही पहुंचती है तो वो एकदम से कूल डाउन होती है, ठंडी होती है और उसके अंदर कंडेंसेशन की वजह से वो वाटर ड्रॉपलेट्स के अंदर चेंज हो जाती है। इस वजह से नेक के अंदर और बॉडी के अंदर बहुत सारी वाटर ड्रॉपलेट्स इकट्ठी हो जाती है, जिनको समय समय पे या बजाने के ठीक बाद साफ करना कंपलसरी है। अदरवाइज इसके अंदर बैक्टीरियल ग्रोथ होने के चांसेस रहते हैं और बदबू और स्मेल भी आने के चांसेस रहते हैं।
क्लीनिंग किट में सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो है पुलिंग रोप। इसके अंदर एक तरफ कपड़ा लगा रहता है, उस कपड़े के साथ एक छोटा सा ब्रश रहता है अंदर और दूसरी तरफ एक इसमें रोप जुड़ी रहती है और उस रोप के एंड पर एक मेटल का पीस रहता है। आपको सैक्सोफोन के बेल वाले एरिया के अंदर से पहले रोप को डाला जाता है और उसके बाद में पीछे से कपड़ा और उसको उल्टा करा जाता है। मेटल की वजह से वो रोप दूसरी तरफ से बाहर आ जाती है, उसको खींच लिया जाता है स्लोली स्लोली। तो उससे सारी जो सैक्सोफोन के अंदर वॉल के ऊपर जितनी भी वाटर ड्रॉपलेट जमी हुई होती है वो सारी बाहर आ जाती है और सैक्सोफोन क्लीन हो जाता है। उसके बाद में पैड डाल के सैक्सोफोन को रख दिया जाता है। इसी तरह ब्रशेस आते हैं माउथ पीस को अंदर से क्लीन करने के लिए। सिंपल प्लेन सोपी वाटर के अंदर आप माउथ पीस को रखें, अंदर से रब करें, माउथ पीस क्लीन हो जाते हैं। तो मेक श्योर कि यूज़ करने के बाद में आप अपने सैक्सोफोन को क्लीन करके रखें। दोस्तों, रीड को मेंटेन करना एक अपने आप में बहुत बड़ी एक्टिविटी है, जिसको मैं एक अलग से वीडियो के अंदर एक्सप्लेन करूंगा। बट इन शॉर्ट, रीड की जो टिप है उसको स्मूथ करने के लिए, क्योंकि कई बार वो कट पिट जाती है, तो रीड कटर आता है, वो आपको चाहिए होगा। सैंड पेपर आते हैं अलग-अलग नंबर्स के, तो सैंड पेपर इस रीड को स्मूथ करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। इसके बाद में वाटर ग्लास और एयर टाइट कंटेनर्स आपको लेने पड़ेंगे रीड को एक इक्वल मॉइस्ट कंडीशंस के अंदर रखने के लिए, सो दैट उसकी कंसिस्टेंसी बनी रहे। और ग्लास ऑफ वाटर आपको चाहिए होगा तो रीड को उसमें आप मॉइस्ट कर सकें। दोस्तों, अगर आप अच्छी कंपनी का सैक्सोफोन लेते हैं, यानी कि यामाहा, सेल्मर या यानागिसावा, तो उनके साथ में काफ़ी अच्छी क्वालिटी के कैरी केस आते हैं। बट अगर आपने किसी दूसरी कंपनी के लिए, तो उनके जो बॉक्स आते हैं वो उनकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं होती। वो आपके घर में उसको एज ए स्टोरेज केस की तरह आप यूज़ कर रहे हैं, देन इट्स फाइन. लेकिन अगर आपको सीखने के लिए सैक्सोफोन को बाहर लेके जाना है या परफॉर्मेंस देने के लिए आपको कहीं बाहर जाना है, ट्रैवल करना है, तो वो केस इतने अच्छे नहीं होते। तो उस चीज़ को ओवरकम करने के लिए आपको सैक्स ट्रेवल बैग या कैरी केस लेना पड़ेगा। दोस्तों, सैक्सोफोन बहुत लाउड इंस्ट्रूमेंट है। ये जब घर में आप ब्लो करते हैं, बजाते हैं, तो ये बहुत तेज़ शोर करता है। तो इसके शोर को कम करने के लिए मार्केट में सैक्स म्यूट आते हैं, अलग-अलग शेप एंड साइज़ के। इनको यूज़ करने से, इनको बेल के अंदर डालने से जो सैक्सोफोन की साउंड है वो 20 से 30% एकदम रिड्यूस हो जाती है। ये बिल्कुल ऑप्शनल चीज़ है, अगर आप चाहें तो लें, नहीं चाहें तो नहीं लें। इसके बाद एक और ऑप्शनल एसेसरीज है, वो है माइक्रोफोन। अगर आप परफॉर्मेंस देने में इंटरेस्टेड हैं या घर में सैक्सोफोन के गाने रिकॉर्ड करने में इंटरेस्टेड हैं, तो ये कुछ चॉइस आप लोगों के सामने है, जिसमें से number one is gooseneck microphone. इनकी खासियत ये है कि ये बहुत हाई डीबी की साउंड को रिकॉर्ड करते हैं, बैकग्राउंड की नॉइज़ इतनी आसानी से ये कैप्चर नहीं करते हैं, तो बहुत अच्छी इनकी साउंड क्वालिटी रिकॉर्ड होती है। सेकंड चॉइस है कंडेंसर माइक्रोफोन। कंडेंसर माइक्रोफोन की बस एक ही प्रॉब्लम है कि ये बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं और इसमें रिकॉर्ड करने के लिए आपको फैंटम पावर की ज़रूरत पड़ती है और एक्सटर्नल ऑडियो इंटरफेस की ज़रूरत पड़ेगी। ये प्योर ऑप्शनल है, अगर आपकी रिक्वायरमेंट है तो लीजिए, otherwise you can ignore it.
दोस्तों, सैक्सोफोन एक बहुत ही एक्सपेंसिव हॉबी है। यहाँ पे मैंने कंपैरिजन करा है प्राइस का across three different countries, USA, UK and India. और जहाँ देख सकते हैं आप कि बीस हज़ार से पैंतालीस हज़ार रुपये इंडिया में एक जेनरिक का खर्चा करना पड़ सकता है और रेप्यूटेड ब्रांडेड की तरफ जाएंगे तो डेढ़ लाख से नौ लाख के बीच में, और उतना ही ज़्यादा पचास हज़ार के करीब आपको खर्चा करना पड़ सकता है इसकी एसेसरीज़ लेने में, क्योंकि विदाउट एसेसरीज़ आप इसको बजा नहीं पाएंगे। तो ये डिसीजन लेना आपके ऊपर निर्भर करता है कि आपको कितना बजट है आपके पास, आपको फाइनेंशियल स्टेटस क्या है। यहाँ पर अगर हम फाइनल प्राइस की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं कि पचास हज़ार से लेके नौ लाख रुपए तक का इंडिया के अंदर एक्सपेंस आएगा। इसलिए दोस्तों, मेरी एक ही राय है कि आप अपनी पॉकेट देखिए, अपना बजट देखिए। अगर आपको लगता है कि आप इतना इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हैं तो तो आप सैक्सोफोन लर्न करने के लिए आगे बढ़िए, क्योंकि लर्निंग करने के लिए जो क्लासेस लगती है वो भी बहुत एक्सपेंसिव होती है, हज़ार रुपये पर क्लास के हिसाब से। तो वो प्राइस भी आपको अपनी इस फाइनल प्राइस के अंदर ऐड करनी पड़ेगी। दोस्तों, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगले वीडियो के अंदर हम बात करेंगे सैक्सोफोन को जब आप दुकान से खरीद के लेके आएंगे तो उसको आपको कैसे खोलना है, कैसे फिक्स करना है, कैसे असेंबल करना है, किन किन बातों का ध्यान रखना है और सैक्सोफोन की लर्निंग्स आपको कैसे स्टार्ट करनी है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया। इसी तरह के और वीडियो की जानकारी के लिए लाइक करिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much. God bless.